गुजरात के इस थापना के 51 वर्ष पुर्ण हुए आज गुजरात ने 52 वर्ष में प्रवेश किया गुजरात ने जब स्वतंतर रुपस अपनी विकास यात्रा प्रारम की तब सब लोगों को लगता था कि जिस गुजरात के पास कोई मिनरल्स नहीं है बहुत बड़ा इलाका रेगिस्तान है उद्योग नहीं है खेटी की संभावना नहीं है क्या यह गुजरात विकास कर पाएगा ऐसे सबालिया निसान के साथ गुजरात ने अपनी विकास यात्रा 51 वर्ष पहले प्रारम की थी आज पुरे विश्व ने गुजरात के लोहा स्विकार कर लिया है कि गुजरात में दम है गुजरात के पास पोलिटिकल वील है और गुजरात केन इस सारी दुनिया ने देखा है चाए कुरुशी विकास हो अवद्योगी क्विकास हो सर्विस सेक्टर हो सबिक शेत्रों में गुजरात ने विकास करके देश को प्रगति की रहा पर ले जाने में खुद की जिमवारी भली भाती निभाई है आज का पर्व उन वीर शहीतों को नमन करने का पर्व है इंदु चाचा के नेत्रुतों में गुजरात के युवकों ने जो अंदोलन छेडा था वो आज भी हम सब के लिए प्रेरा का केंद्र बिंदु है भद्र का किला जहां कॉंग्रेस की कचेरी हुआ करती थी वहां से गुजरात के नवजवानों पर गोलिया चलाई गई थी सैंकड़ों नवजवानों को मौत के घाट उतार दिया गया था लेकिन गुजरात के विद्यार थी महा गुजरात की मांग से पीछे नहीं अटे थे और उनकी शहादत ने रंग लाया और आज गुजरात विकास की नई नई उचाईयों को पार कर रहा है मैं विश्व भर में फैले हुए सभी मेरे गुजराती भाईयों भेनों को गुजरात के स्थापना दिवस पर अंतह करण पुरवक बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ और मैं वादा करता हूँ कि हम गुजरात को और नई उचाईयों पर ले जाएंगे सबका साथ सबका विकास इस मंत्र को आगे बढ़ाते चले जाएंगे जय जय गर्वी गुजरात जय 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 गर्वी गुजरात